हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका आपके अपने YouTube channel government jobs Adda में। दोस्तों, बहुत सारे एस्पिरेंट्स ने ये क्वेरी भेजी है कि सर ऐसा कहा जा रहा है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे अगर एडमिट कार्ड का lower portion nahi hai, ये वाला पोर्शन, चाहे DV चाहे cbt रहा हो और चाहे pet रहा हो, तो उसमें से किसी न किसी का लोअर पोर्शन बहुत सारे candidates ने संभाल के नहीं रखा, वो गायब हो गया, पहले लोगों को पता नहीं था और अब लोग पूछ रहे हैं कि सर नहीं है तो DV में क्या होने वाला है। तो एक्चुअली DV स्टार्ट हो गया है, कई जोन्स में ऐसा हो रहा है। तो अब हमारे पास ऑथेंटिक न्यूज़ है कि हम आपको बता सकें कि एक्चुअली वहाँ पे हो क्या रहा है। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ ईस्टर्न रेलवे कोलकाता का जो नोटिस था उसमें कहा क्या गया था। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, पहले ही पॉइंट पे कहा गया है, ये ऑफिशियल नोटिस है RRB ईस्टर्न रेलवे जो कि कोलकाता का DV करवा रही है, उसमें लिखा हुआ है कि lower portion of call letter issued to candidates during CBT and PET. जब आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ होगा तब आपको एक लोअर पोर्शन मिला होगा, और जब आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट हुआ होगा तो आपको लोअर लोअर मिला होगा, लोअर पोर्शन मिला होगा। इस तरीके से ये ऊपर का फाड़ करके उन्होंने रख लिया होगा और नीचे का पोर्शन आपको दे दिया गया होगा। ये दोनों मतलब cbt का भी और pet का भी, ये दोनों लेकर के जाना है। कह रहे हैं कि जो PWBD candidates हैं वो अपने कॉल लेटर का, जो भी कॉल लेटर है उनका, वो उसका लोअर पोर्शन लेकर के जाएंगे इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। तो लोअर पोर्शन के लिए पहला ही हेडिंग दिया गया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके रिगार्डिंग और क्या कहा गया है, अब बाकी चीज़ें तो क्या लेकर के जानी है वो आप जानते ही हो, इसको बताने की ज़रूरत आपको बार बार नहीं है कि क्या लेकर के जाना है, तो मैं वो रिपीट नहीं करूंगा। बहुत सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं जो आपको लेकर के जानी है। जब आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अपना कॉल लेटर डाउनलोड किया होगा तो ये इंस्ट्रक्शंस आपको मिले होंगे जो भी वेरिफिकेशन के लिए ज़रूरी हैं डॉक्यूमेंट के लिए। तो आप, मैं आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअल में और इसके रिगार्डिंग क्या कहा गया है, जो लोअर पोर्शन है इसके रिगार्डिंग क्या कुछ हो सकता है, क्या किया जा सकता है, ये कहा गया है। लेकिन ये बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो cbt हो रहा है मुंबई में, मुंबई जोन का जो cbt हो रहा है उसमें जितने भी candidates के पास में ये लोअर वाला पोर्शन नहीं है उनको एंट्री ही नहीं दे रहे हैं, मतलब गेट के अंदर ही उनको नहीं किया जा रहा है, सीधे बाहर कर दिया जा रहा है। अब समस्या ये है कि आप में से बहुत सारे candidates के पास में इसका कोई भी पोर्शन सुरक्षित नहीं है। कुछ लोगों का गायब हो गया, कुछ लोगों ने ध्यान नहीं दिया, पहले से इसका इम्पोर्टेंस पता नहीं था। अब इसका क्या सॉल्यूशन था, कुछ candidates ने क्या किया, वहाँ पे जो पहुँचे और उन्होंने क्या किया कि एफआईआर की कॉपी बनवा ली कि हमारा एक सामान चोरी हो गया और उसी सामान के साथ में हमारा ये चोरी हो गया था लोअर पोर्शन। जैसा कि आप सिम कार्ड लॉस लॉस हो जाता है या कुछ और चीज़ें लॉस हो जाती है तो इसकी एक कॉपी बनवा करके आपको उसमें राहत मिल जाती है। तो इसी के रिगार्डिंग इस ईस्टर्न रेलवे ने अपनी नोटिस निकाली है, उसमें इसके रिगार्डिंग एक बात कही है, मैं वो आपको दिखा रहा हूँ और उससे आपको ये पता चलेगा कि इस पोर्शन का इम्पोर्टेंस कितना है कि इसके बिना आपको cbt में शामिल, उसमें डी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में शामिल किया जाएगा या नहीं शामिल किया जाएगा। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। तो ये है लोअर पोर्शन के रिगार्डिंग जो इंफॉर्मेशन आपको चाहिए उसके रिगार्डिंग। दूसरा पॉइंट है जिसमें आपको पॉइंट नंबर फाइव को पढ़ना है। पॉइंट नंबर फाइव क्या कह रहा है इसको ध्यान से देखिएगा। The candidate shall not be allotted to enter for verification of documents without producing online CBT and PET letter in original. कह रहा है कि जो आपको cbt में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था उसमें और जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट हुआ था इसमें जो ऑनलाइन कॉल लेटर आपको दिया गया था उसको लेकर के जाना ही जाना है, उसकी एक कॉपी आपको ले जानी है। अगर आप ये नहीं ले गए तो आपकी एंट्री वहाँ पे होने वाली नहीं है। एक तो ये बात कह रहा है। दूसरी बात कह रहा है कि preserve the call letter carefully as no photocopy of FIR for loss will be entertained as substitute, this call letter is not transferable. इसका मतलब समझ लीजिए, कह रहा है कि अगर आप ऐसी कोई कॉपी लेकर के आते हैं एफआईआर की कि सर मेरा गुम हो गया और उसकी आप एफआईआर कॉपी लेकर के आएंगे तो वो यहाँ पे मान्य नहीं होगा, उस पर विचार नहीं किया जाएगा और आप लोगों को एंट्री नहीं मिलने वाली है। तो अब ये तो बहुत बड़ी समस्या हो गई है उन candidates के लिए जिन्होंने उसके बारे में ध्यान नहीं रखा, और ध्यान कैसे रखते, उनको इसके बारे में जानकारी थी नहीं। तो पीईटी और cbt दोनों का उनका ये जो कॉल लेटर है वो उसका lower portion जो आपके पास होना चाहिए था वो नहीं है और इसके नाते आप बाहर हो रहे हैं। तो एक काम हो सकता है कि आप अपने rrb को, पर्टिकुलर rrb को ईमेल करिए, वहाँ से बात करिए और उनसे पूछिए कि इसके रिगार्डिंग हो क्या सकता है। देखिए, मैंने मुंबई की बात बताई है, अदर जोन्स में क्या हो रहा है मुझे उसकी ऑथेंटिक न्यूज़ नहीं मिली है। बताया तो ये गया है कि वहाँ भी सीधे सीधे बाहर कर दिया गया है, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अहमदाबाद रीजन का हो रहा है वहाँ पे बाहर किया गया है, लेकिन मुझे ऑथेंटिक नहीं पता चला कि ये ऐसा ऐसा हुआ ही है, क्योंकि जिस जिसका किसी का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था ऐसे किसी कैंडिडेट से मेरी बात नहीं हो पाई ताकि वो बताए। दूसरों से सुनने में आया है, लेकिन मुंबई में तो कुछ candidates ऐसे थे जिनसे बात हुई और उन्होंने बताया कि सर ऐसे कम से कम थर्टी परसेंट candidates हैं जिनके पास ये lower portion nahi hai. अब आप जान लो कि इसमें कितने candidates बाहर होने वाले हैं। तो अगर आपके पास भी नहीं है तो ढूंढिए, चाहे जहां से किसी भी तरीके से निकाल लीजिए ढूंढ के, और फिर भी अगर नहीं मिल रहा तो बस एक ही चीज़ है जो आपकी मदद कर सकता है, वो आपका रेलवे रिक्रूटमेंट सेल। वहाँ पे जा कर के आप बात कर लीजिए इसके रिगार्डिंग। अगर ये नहीं मान रहा तो फिर आपके पास लीगल जो आप कोर्ट जा सकते हो इसके रिगार्डिंग कि सर हमको नहीं पता था, तो यहाँ से अगर आपको नौकरी अपनी पक्की लग रही हो तो आप अपना कोई लीगल एडवोकेट भी, मतलब इस लीगल वे में कोर्ट के ज़रिए भी इसमें एंट्री पा सकते हो। अदरवाइज़ आपको सीधा बाहर किया जाने वाला है इस वैकेंसी से। तो दोस्तों ये तो थी ऑथेंटिक सूचना, ऑथेंटिक न्यूज़ जो मेरे पास थी। अब अगर आपको कुछ और चाहिए इसमें किसी और चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं तो आप, आप हमको फ़ोन कर सकते हो, सॉरी आप हमको लिख सकते हैं, बता सकते हैं कि सर हमको ये जानकारी चाहिए। कमेंट बॉक्स में आप बताइए हमको। और इसी के साथ फिर मैं किसी और वीडियो में आपसे मिलता हूं दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।